हेलो एवरीवन, सो अब हम स्टार्ट करेंगे Shear Force and Bending Moment के Previous Year Question of 1 marks. Start करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, a beams having double cantilever, double cantilever attached at mid span as shown in the figure, the nature of the forces in beam A B is. Double cantilever कहाँ, यहाँ से आपका ये बीम अटैच्ड है, ये भी बीम अटैच्ड है, तो आपका डबल कैंटिलीवर हो गया। तो फोर्स इन हमें ए बी निकालना है, लेकिन ए बी तो, ए बी में तो कोई डायरेक्टली फोर्स लग रहा है क्या? कोई डायरेक्टली फोर्स नहीं लग रहा है। इनडायरेक्टली क्या लग रहा है, जो पी है ना उसके कारण इनडायरेक्टली यहाँ पर फोर्स लग रहा है। अब आपका length C D is equal to C F है, that is C D is equal to C F है, D is equal to F G है, D E is equal, D E is equal to F G and A C is equal to S B, A C is equal to S B. तो ये लेंथ आपके इक्वल है, लेकिन हमें क्या निकालना है, आपका nature of forces in length A B, A B में कौन सा फोर्स लगेगा, फोर्स लगेगा और उसका नेचर क्या होगा, ठीक है। तो क्या करेंगे, ये जो फोर्स है ना उसको यहाँ पर ट्रांसफर करेंगे। तो ये आपका पहले तो एक्सियल लोड ये पी ट्रांसफर होगा, ये भी पी ट्रांसफर हो जाएगा, तो ओवरऑल क्या हो जाएगा, ये आपका पी पी, ये क्या हो जाएगा, ये आपका टू पी हो जाएगा, ठीक है, दोनों ऐड करके टू पी हो जाएगा। अब आपका मोमेंट ट्रांसफर होगा, मोमेंट करेंगे तो ये क्या होगा, ये इस डायरेक्शन में मोमेंट होगा, है ना, ये इस डायरेक्शन में होगा, लेकिन इसके कारण क्या होगा, अपोजिट डायरेक्शन में होगा ना, तो दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, कैंसिल आउट कर देंगे। ये S N clockwise anti clockwise नहीं रहेगा, ये प्लेन के परपेंडिकुलर या ऐसा रहेगा, ठीक है। अगर इसको और थोड़ा क्लियरली बनाएं तो ये आपका क्रॉस सेक्शन है, तो ये आपका एक तो ऐसा लग रहा है और दूसरा आपका ऐसा अपोजिट लग रहा है, ठीक है। थोड़ा समझने की करो कोशिश करो, आपके परपेंडिकुलर है, है ना, ये, ये इस डायरेक्शन में लग रहा है और वो, वो उल्टा, वो इस डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। तो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, मतलब आपका फोर्सेस क्या लगेंगे, आपका टोटल आपका टू पी लगेगा, सिर्फ आपका ट्रांसवर्स या वर्टिकल फोर्स लगेगा। इसके कारण क्या क्या डेवलप होगा, Shear Force और Bending Moment बस होगा, तो ये आपका बेंडिंग शियर, टॉर्शन नहीं होगा, ठीक है। प्योर टॉर्शन बोल रहा है तो, तो बिल्कुल ही नहीं होगा टॉर्शन एंड शियर, तो आपका bending and shear, so A is the correct answer. Next question, next है आपका a cantilever beam curved in a plane subjected to lateral loads will develop at any section. उसके कारण क्या फोर्सेस लगेंगे, तो ये आपका सपोज कैंटिलीवर है, वो क्या है, वो कर्व्ड है, है ना, वो आपका कर्व्ड है, उसमें लेटरल लोड लग रहा है, तो उसके कारण क्या होगा, Bending Moment होगा, Shear Force होगा, लेकिन आपका क्योंकि कर्व्ड है ना तो इसके कारण टॉर्जन भी इसमें लगेगा। तो क्या क्या आंसर आएगा, इसमें बेंडिंग और शेयरिंग है, टॉर्जन नहीं है, तो ये गलत हो गया। फिर इसमें बेंडिंग एंड ट्विस्टिंग है तो शियर नहीं है, ये भी गलत हो गया। ट्विस्टिंग टॉर्जन दोनों एक ही है, ट्विस्टिंग और शेयरिंग आपका इसमें बेंडिंग ये भी गलत हो गया, तो bending twisting and shearing, so ये आपका सही है, so D is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका if the shear force at any section of the beam under bending is equal to zero then the bending moment at the section is. Shear force आपका जीरो है तो Bending Moment क्या होगा, लेकिन Shear Force क्या होता है, ये आपका dm by dx is equal to zero होता है ना, ये आपका स्लोप जीरो है, Bending Moment का स्लोप जीरो। अगर स्लोप जीरो तो क्या हुआ, ये आपके स्टेशनरी पॉइंट्स निकाल लिए ना, अगर ऐसा Bending Moment है तो यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर सभी जगह स्लोप जीरो होगा। स्लोप जीरो है तो या तो मैक्सिमम हो सकता है या तो मिनिमम हो सकता है, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। So D is the correct answer. ये आपका मैक्सिमम लिए तो मिनिमम वाला कंसिडर नहीं किया, मिनिमम लिए तो मैक्सिमम वाला कंसिडर नहीं किया, जीरो तो होगा ही नहीं, ठीक है। सो मैक्सिमम या मिनिमम, ओके।
नेक्स्ट है आपका A curved member beam, beam curved in a plane and subjected to lateral loads will develop at any section. ये आपका कर्व्ड बीम है, यहाँ पर लेटरल लोड लग रहा है, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये जो लोड ट्रांसफर करेंगे ना, यहाँ पर आया लोड और मोमेंट ट्रांसफर होगा क्या? ट्रांसफर नहीं होगा क्योंकि यहीं से पास हो रहे हैं ना, तो इसमें क्या लोड लगेगा, इसमें सिर्फ एक्सियल लगेगा, बेंडिंग नहीं लगेगा, ना ही Shear Force भी लग, Shear Force भी नहीं लगेगा। तो बेंडिंग एंड एक्सियल ये भी नहीं लगेगा, एक्सियल तो लगेगा, बेंडिंग नहीं लगेगा, Bending Moment and Shear Force दोनों नहीं लगेंगे, एक्सियल फोर्स एक्सियल फोर्स लगेगा, सिर्फ ओनली एक्सियल फोर्स लगेगा, Bending Moment ओनली, ये, ये तो गलत ही है। So C is the correct answer. Next question, next है आपका the following statements are related to bending of a beams, the only false statement, इसे फॉल्स स्टेटमेंट बताना है, ठीक है। The slope of the bending moment diagram is equal to shear force. तो आपका Bending Moment है वो बोल रहा है अगर इसका स्लोप निकाले तो वो क्या होगा, वो Shear Force देगा, ये तो सही है ना, सो आपका पहला सही है। Slope of the shear force diagram is equal to load intensity. अब आपका Shear Force का स्लोप निकाले तो वो आपका लोड इंटेंसिटी देगा, ये भी सही है, है ना, दोनों गलत नहीं है। फिर the slope of the, the slope of the curvature is equal to the flexure rotation. Curvature क्या होता है एक्चुअली, ये नेक्स्ट, uh, जो lectures आएंगे, अपकमिंग lectures आएंगे, वहां पर कर्वेचर डिस्कस किया जाएगा डिटेल में। अभी मैं फॉर्मूला बता देता हूँ, ये होता है d square y by d x square, ये आपका डिफ्लेक्शन, डिफ्लेक्शन को डबल डिफ्रेंशिएट करोगे तो ये आपका एम बाई ई आई, ये Bending Moment आपका is equal to one by R, one by R है ना, आर क्या रेडियस, ये आपका होता है इज इक्वल टू रो, मतलब ये होता है आपका कर्वेचर, ठीक है, ये आपका curvature. Okay, so slope of the curvature is equal to the flexure rotation. तो ये हम, अ, बाद में देखेंगे, सपोज ये हमें नहीं पता कि क्या है। ओके, आगे बढ़ते हैं। दस, अगर ये आप वाला गलत हुआ मतलब आपका ये सही है, गलत हुआ इन द सेंस ये चारों में कौन से ट्रू, ये, ये तो ट्रू हो गया, हमें देख ये नहीं पता तो इसको चेक कर लेंगे कि गलत है कि सही है। The second derivative of the direction deflection is equal to the curvature, second derivative of deflection is equal to curvature, ये तो सही है, तो फोर्थ भी सही है, बच्चा कौन सा थर्ड, ये आपका क्या होगा गलत होगा, हमें तो फर्स्ट स्टेटमेंट बताना है ना, तो सी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है आपका a simply supported beam is subjected to a uniformly distributed load, which of the following statements is true. Simply supported beam है, ये आपका सिंपली सपोर्टेड हो गया, यहाँ पर अब यूडीएल लग रहा है, है ना, ये आपका यूडीएल लग रहा है। मैक्सिमम और minimum shear force occurs when a curvature is a zero, curvature zero है, कर्वेचर जीरो है, पहले तो इक्वेशन लिख लेते हैं, d square y by d x square is equal to m by E I is equal to one by R is equal to rho. तो अगर आपका रो जीरो है तो एम बाई ई आई भी जीरो हो जाए, बाकी सब भी जीरो होंगे, डिफ्ले-, डबल डिफरेंशिएशन ऑफ डिफ्लेक्शन ये भी जीरो होगा, मोमेंट भी जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या बोला है, मैक्सिमम और minimum shear force occurs when curvature is zero, यहाँ तो Bending Moment जीरो हो जाएगा बोल रहे हैं ना, हमें क्या पता कि मैं, आपका मैक्सिमम और मिनिमम Shear Force अकर होगा कि नहीं होगा, तो ये हमें नहीं पता, तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। पता नहीं मतलब ये आपका मोमेंट जीरो होगा, मोमेंट जीरो होगा तो Shear Force मैक्सिमम या मिनिमम होता है क्या, ये नहीं होता, ठीक है, ये नहीं होता।
ओके, Shear Force मैक्सिमम या मिनिमम कब होता है? जब D, D F by D X zero हो, मतलब आपका लोडिंग जीरो, लोडिंग जीरो हो ना, तब ये आपका maximum and minimum shear forces होता है, मैक्सिमम और मिनिमम। मैक्सिमम और minimum bending moment occurs when the shear force is zero. अब आपका Shear Force जीरो होता है तब आपका मैक्सिमम Bending Moment, मैक्सिमम और मिनिमम Bending Moment अकर करता है, तो ये आपका Bending Moment है। तो मैक्सिमम और मिनिमम हो निकालने तो क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। डिफ्रेंशिएट ये क्या होता है, डिफ्रेंशिएशन, ये आपका एफ के इक्वल होता है ना। तो अगर आपका मैक्सिमम Bending Moment निकालना है तो D M by D X क्या हो गया, ये आपका जीरो, लेकिन ये क्या होता है D M by D X F, तो F is equal to zero आ गया, मतलब अगर Shear Force जीरो है तो Bending Moment क्या हो जाएगा, या तो मैक्सिमम होगा या मिनिमम होगा, तो आपका बी सही है, ठीक है। बाकी भी डिस्कस कर लेते हैं। मैक्सिमम और minimum bending moment occurs when curvature is zero. आपका मैक्सिमम बेंडिंग, मैक्सिमम और मिनिमम Bending Moment कब अकर करेगा, जब कर्वेचर जीरो होगा। कर्वेचर जीरो होगा तो Bending Moment ही जीरो हो जाएगा ना, तो मैक्सिमम मिनिमम Bending Moment का बात ही कहाँ से आ गया, तो ये तो गलत ही हो गया। Maximum bending moment and maximum shear force occur at the same section, same section पे होता है क्या, तो बिल्कुल ही नहीं होता, सो डी भी गलत है, है ना, तो B is the correct answer. Next, next है आपका a vertical load of 10 kilonewton acts on a hinge located at a distance of L by 4 from the roller support Q of a beam of length L. The vertical reaction at the support Q is. Vertical reaction निकालना है Q पे, गिवन है कि जो 10 किलो न्यूटन का लोड लग रहा है ना वो कहाँ पर लग रहा है, हिंज पे लग रहा है, कहाँ लोकेटेड है, L by 4 from the roller support Q, ठीक है, ये आपका यहाँ पर लग रहा है, तो आपका हिंज है तो वहाँ पर Bending Moment क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो इसको आपका स्प्लिट कर देते हैं, तो यहाँ पर एक बीम हो गया, ये आपका दूसरा बीम हो गया। सपोज ये आपका आर क्यू है, इसको लिए आर वन ले लिए, यहाँ पर क्या लिए, ये आपका आर वन आया तो यहाँ पर भी अपोजिट कुछ लोड लगेगा आर टू, इक्वल क्यों नहीं लिए, क्योंकि यहाँ पर ट्वेल्व, टेन किलो न्यूटन है, ठीक है, तो R two minus R one क्या होगा, ये आपका टेन किलो न्यूटन होगा, है ना, ये हुआ। हमें क्या निकालना है, हमें तो आर क्यू निकालना है ना, यहाँ पर हमें पता मोमेंट जीरो होगा, तो सिग्मा मोमेंट एट वन, ये पॉइंट अगर वन ले ले, वन इज इक्वल टू जीरो, तो क्या हो जाएगा, ये आपका तो आर वन के कारण फोर मोमेंट क्या होगा, तो जीरो ही होगा, तो R Q into L by four is equal to zero, तो एल बाई फोर तो जीरो नहीं होगा, तो जीरो क्या होगा आपका R Q is equal to zero हो गया, जीरो कहाँ है, तो A is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है आपका a bro-, a propped cantilever XY with an internal hinge at the middle, middle is carrying a uniformly distributed load of 10 kilonewton per meter as shown in the figure. The vertical reaction at the support X in kilonewton in integer is. आपका ये XY क्या, क्या ये कैंटिलीवर बीम है, यहाँ पर मिडिल में क्या है, मिडिल में आपका इंटरनल हिंज है, ठीक है। अब क्या बोला है, इसके ऊपर क्या है, यूडीएल है 10 किलोन्यूटन पर मीटर का, हमें क्या निकालना है, vertical reaction at support X निकालना है। हिंज है, मोमेंट जीरो होगा तो इसको स्प्लिट कर देते हैं, है ना, ये यहाँ तक आया, यहाँ पर यूडीएल लग रहा है, सेकंड यहाँ पर आया, यहाँ पर U, UDL है, तो ये आपका रिएक्शन आर वाई, इसको क्या ले लेते हैं, इसको हम आर वन ले लेते हैं, ठीक है। ये आर वन नीचे से सपोर्ट किया तो ऊपर भी तो आर वन आ जाएगा ना, और ये आपका 10 किलो न्यूटन पर मीटर तो है ही, 10 किलो न्यूटन पर मीटर। यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये आपका आर एक्स हो गया, ये आपका एच एक्स हो गया और आप, आप इसका मोमेंट एट एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो हमें तो क्या निकालना है, हमें आपका vertical reaction at X R X निकालना है। आर एक्स कब निकलेगा, आर एक्स ये किस किसके इक्वल होगा, समेशन ऑफ एफ वाई कर देंगे ना तो उससे आ जाएगा। तो 10 किलो न्यूटन पर मीटर तो हमें आर वन नहीं पता, आर वन कहाँ से निकलेगा, वो यहाँ से निकल जाएगा। तो इसमें देखेंगे तो summation F Y is equal to zero, that is R one plus R Y is equal to ten into, ये कितना मीटर है, 2 मीटर है, इंटू 2, ठीक है। तो लेकिन आर वन आर वाई क्या है, ये आपका सिमेट्रिकल है ना, तो two R one, R one is equal to R Y हो जाएगा। अगर ये नहीं आया ना तो आप क्या करना, मोमेंट अबाउट आर वन ले लो या moment about R will R Y ले लो, ठीक है। मोमेंट अबाउट आर वाई लिए तो R one into two is equal to ten into two हुआ, लेकिन आपका तो मोमेंट देखना है तो मिडिल पॉइंट से यहाँ का डिस्टेंस क्या है, इंटू वन, तो R one is equal to कितना हो जाएगा, ये आपका 10 आ गया, ठीक है। यहाँ से भी लिखोगे दोनों को equal to R one is equal to twenty, that is R one is equal to ten, चाहे यहाँ से लो या यहाँ से लो। ये आपका किस में आएगा यूनिट, ये आपका किलो न्यूटन में आएगा। ये किलो न्यूटन पर मीटर है तो रिएक्शन किस में, ये आपका किलो न्यूटन आएगा। अब यहाँ लगाएंगे summation F Y is equal to zero, तो क्या हो जाएगा, R X is equal to ten into two, ये आपका 2 मीटर है ना, ten into two plus R one. R one कितना है, 10 metre, that is twenty plus ten that is thirty. R X कितना हुआ, 30 किलो न्यूटन। सो ये आपका 30 इज द करेक्ट आंसर, ठीक है। सो 1 मार्क्स में इतने ही क्वेश्चंस थे। Thank you very much.